हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। देखिए, ये थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि किसके बारे में आज बात करने वाले हैं। तो आज हम बात करेंगे कि जो India Post sports quota recruitment 2023 निकली हुई थी, जो कि अट्ठारह सौ निन्यानवे वैकेंसीज थी। तो अभी तक भी बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है ये पूछ रहे हैं कि मैम इसका रिज़ल्ट कब आएगा, जबकि मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इसका रिज़ल्ट आ गया है और बहुत पहले आ गया है। अभी रिसेंटली जो है 10 जनवरी को इसका रिज़ल्ट आउट हो गया था। एंड अभी रिज़ल्ट भी मैं कंप्लीट आपको दिखा देती हूँ अगर आपने नहीं देखा है। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप त, अभी तक आपने अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया है तो जल्दी से जल्दी करवा लें, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लास्ट डेट जो है नाइन्थ फरवरी है। तो अभी भी आपके पास टाइम है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है कि आपका रिज़ल्ट आ गया है थ्रू एसएमएस या थ्रू ईमेल आपको ये नोटिस नहीं मिल पाया है, तो फिर आप जो है अपने रेस्पेक्टिव सर्कल में आपको जाना होगा, वहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने होंगे। तो इस वीडियो में सिर्फ मैं आपको रिज़ल्ट दिखाऊंगी और साथ ही साथ जो है ये भी बताऊंगी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। चलिए देखते हैं। देखिए, आपको पता है कि ये स्पोर्ट्स रिक्रूटमेंट जो है रिसेंटली निकली थी नवंबर मंथ में, एंड दिसंबर तक इसके जो है सारे फॉर्म्स वगैरह फिल किए गए थे, करेक्शन वगैरह हो गए थे। आफ्टर that जो है जनवरी में 10 जनवरी को इसका रिज़ल्ट आउट कर दिया गया है, जो कि अभी मैं आपको दिखाती हूँ। अगर आपके पास ये रिज़ल्ट वाली पीडीएफ नहीं है तो आप इसमें से भी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर के अकॉर्डिंग अपनी डिटेल्स मैच कर सकते हैं। इस रिज़ल्ट का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करा देती हूँ, वहाँ से भी आप पीडीएफ डाउनलोड करके अपना नाम या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर जो जो भी है, नाम तो नहीं है उसमें, तो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आप चेक कर सकते हैं। देखिए, ये वो provisional list है जो कि 10 जनवरी 2024 को रिलीज़ हुई है। एंड uh, बहुत सारे कैंडिडेट्स तो ये भी मेरे से क्वेरी कर रहे थे कि मैम क्या ये रिज़ल्ट जो है ओरिजिनल है या फिर फेक है। तो देखिए, इंडिया पोस्ट का इसमें बैक साइड में लगा हुआ है एंड ऊपर ये भी लिखा है government of India ministry of communication. तो ये रिज़ल्ट जो है एकदम ओरिजिनल है, जेन्यून है और इसके रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी अभी चल रहा है। ठीक है, तो देखिए इसमें दे रखा है list of applicants provisionally selected for document verification. तो इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर दे रखा है आपका और जौन से सर्कल के लिए आप सेलेक्ट हुए हैं वो दिया हुआ है, जिस पोस्ट के लिए आपका सिलेक्शन हुआ है वो दे रखा है एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किस सर्कल में आपको कराना है ये सब आपको दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर कुछ केसेज ऐसे भी हैं जिनको आ, जिन्होंने सर्कल जो है अलग सेलेक्ट किया है एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनको दूसरे सर्कल में जाना है, क्योंकि उन्होंने दूसरा सर्कल जो है अपने नियर बाय सर्कल सेलेक्ट किया हुआ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो ये वो लिस्ट है, ये मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा देती हूँ अगर आपको अभी तक रिजल्ट नहीं मिला है। बट आपको यही इन्फॉर्मेशन पहुंचानी है कि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने फॉर्म फिल किया था बट अभी तक उनको यही नहीं पता है कि रिज़ल्ट आ भी गया है। तो रिज़ल्ट आ गया है, प्लीज़ आप जो है अपडेट रहिए। एंड इसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा देती हूँ, हो सके तो वहाँ से भी आप देखकर अपना पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर भी मैं स्क्रॉल डाउन कर रही हूँ, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि 1899 पदों पर ये भर्ती निकली हुई थी और यहाँ पर जो कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। अभी स्क्रॉल डाउन करते हुए सबसे नीचे आएगा कि कितने कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि देखिए 1899 कैंडिडेट्स ही इसमें सेलेक्ट किए गए हैं। तो अब बात आती है कि 1899 ही वैकेंसीज़ है एंड 1899 कैंडिडेट्स he select किए गए हैं। तो फिर कैंडिडेट्स का पूछना ये है कि मैडम क्या इसमें वेटिंग लिस्ट आएगी, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि जो 1899 कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए हैं उनके सबके डॉक्यूमेंट्स जो है कंप्लीट हो या फिर सभी ने मतलब अपनी ओरिजिनल जेन्युइननेस के साथ ही फॉर्म फिल किया हो, क्योंकि फॉर्म फिल करते टाइम बहुत सारी मिस्टेक्स भी होती है कैंडिडेट से और जिनके कारण जो है उनका जो सिलेक्शन है फाइनल डीवी प्रोसेस पर जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो उसके कारण जितनी भी वैकेंसीज खाली बचेंगी तो क्या वो वेटिंग के थ्रू फिल की जाएगी? तो देखिए ये भी मैं जल्दी ही इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगी कि वेटिंग का प्रोसेस क्या रहता है, वेटिंग लिस्ट आती है या नहीं आती है, तो इसके बारे में भी आपको नेसेसरी इन्फॉर्मेशन ज़रूर प्रोवाइड कराई जाएगी। तो अभी फ़िलहाल आप ये देख सकते हैं, ये लिस्ट है और ये सर्कल वाइज लिस्ट है, जैसे कि अभी ये महाराष्ट्र की लिस्ट चल रही है। तो ऐसे ही आपने जिस भी सर्कल के लिए अप्लाई किया है, जिस भी सर्कल में आपका सिलेक्शन हुआ है, उसको आप इजीली देख सकते हैं एंड अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मैच करके जो है पता चल जाएगा आपको कि आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है, प्रोविजनली लिस्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है। और एक नेक्स्ट वीडियो इस बात पे भी बनाने वाली हूँ कि जॉइनिंग प्रोसेस क्या रहता है, क्योंकि जो लास्ट रिक्रूटमेंट थी स्पोर्ट्स कोटा वाली, उनकी भी अभी जॉइनिंग नहीं हुई है, उनका भी डिविजनल लेवल पर डीवी चल रहा है। जैसे कि पता है आपको इसमें दो डीवी होते हैं, हो सकता है आपको पता हो, हो सकता है ना पता हो, बट मैं आपको जो है बता देती हूँ। इसमें दो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं। फर्स्ट होता है आपका सर्कल लेवल पर होता है, मतलब जो सर्कल आपको अलॉट हुआ होता है वहाँ पर आपको जाना होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वहाँ पर करा लेना होता है। उसके बाद एक और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है आपका, जो कि डिविजनल लेवल पर होता है। मतलब सर्कल के बाद आपको डिविजनल अलॉट, डिविजन्स अलॉट कर दिए जाते हैं और रेस्पेक्टिव डिवीज़न में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। वहाँ पर भी आपको सेम डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होते हैं। उनका एक सीरियल रहता है कि किस सीरियल में आपको डॉक्यूमेंट्स लगा कर ले जाने हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगी फर्दर वीडियोस में। तो आज का जो वीडियो था वो बेसिकली इसी बात पे था कि जो रिज़ल्ट है, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को यही नहीं पता है कि रिज़ल्ट आ भी गया है, तो प्लीज़ आप अपडेट रहिए, अदरवाइज़ आपका बहुत लॉस होने वाला है। अगर आपका लिस्ट में नाम आया है और आपको ये नहीं पता चल पाया अभी तक कि यहाँ रिज़ल्ट नहीं आया है या रिज़ल्ट आ गया है, तो आप जो है सफ़र कर सकते हैं। तो इसलिए मेरा जो पर्पस था वो आपको यही बताना था कि जिन कैंडिडेट्स को अभी नहीं पता चला है कि रिज़ल्ट आ गया है, तो कृपया करके वो इस रिज़ल्ट को ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। एंड डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखा है उससे अपनी पीडीएफ डाउनलोड करके भी इसको अच्छे से आप देख सकते हैं, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें सर्च कर सकते हैं तो आपको पता चल जाएगा। तो ये थे वो अट्ठारह सौ निन्यानवे कैंडिडेट्स जिनका कि सिलेक्शन हुआ है, डिफरेंट डिफरेंट सर्कल्स में डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट पर उनका सिलेक्शन हुआ है। तो कैसा लग रहा है आपको ये अट्ठारह सौ निन्यानवे कैंडिडेट्स की लिस्ट देखकर? और ये भी है कि ये अभी इलेक्शन का टाइम है इसलिए लिस्ट निकाली जा रही है और ये प्रोसेस भी जल्दी चल रहा है, तो डीवी भी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा एंड जो फर्दर जॉइनिंग जॉइनिंग प्रोसेस रहेगी एंड उसमें कितना टाइम लगेगा ये भी मैं आपको बताऊंगी। और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी इन्फॉर्मेशन ये दे रखी है, देखो आपको ओरिजिनल्स लेकर जाने हैं, document originals and three sets of photocopy लेकर जानी है सभी ओरिजिनल्स की ड्यूरिंग 11 जनवरी 2024 टू 9 फरवरी 2024। ये वाली डेट जो है आप कृपया करके याद रखें। और अगर अभी तक आपने अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया है तो जल्दी से जल्दी अपने सर्कल में, जो भी सर्कल में आपको जाना है, आपके लिस्ट में रजिस्ट्रेशन नंबर के सामने जो भी सर्कल लिखा हुआ है फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, वहाँ के सर्कल ऑफिस में आपको जाना है। सर्कल ऑफिस में जाकर जल्दी से जल्दी अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट करा लीजिए, नहीं तो बस आप पछताते रह जाएंगे अगर लिस्ट में नाम होगा और आप टाइम से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करा करा पाएंगे तो फिर आपको फर्दर कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको एसएमएस ईमेल के थ्रू वैसे मिल गई होगी, register mobile and register email पर आपके मैसेज आया होगा, बट अगर फिर भी नहीं आई है तो आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लीजिए। और स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग आपको क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए आप वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम आपकी सभी क्वेरीज़ का जो है सॉल्यूशन ज़रूर आपको बताएंगे।